Igor stimac की परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रही है, अ, in Indian, as a Indian coach. उनकी आप देखोगे, अ, चार साल में, अ, उन्होंने टीम को एक नेक्स्ट लेवल तक लेके गए हैं। अ, काउंटर अटैक गेम हम खेलते थे, यू नो लॉन्ग बॉल खेलते थे, पता चला यू नो हम half, you know opponent half आते ही एक लॉन्ग बॉल मार देते थे, अब स्कोर हुआ हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ, उस तरीके से हम football खेलते थे। A very very you know you know poor game play. But जब से stimac आए, game play has changed and we become a very progressive you know football हम खेल रहे हैं, वेरी यू नो क्या बोल सकते हैं, पोजीशन बेस्ड अटैकिंग football खेल रहे हैं। आपने रिसेंटली देखा होगा अब दो साल में, और टीम की लेवल भी बहुत अप हो चुकी है, बहुत आगे जा रहे हैं हम लोग। एंड आई एम श्योर आप थर्ड राउंड भी हम क्वालिफाई करेंगे, जो कि हिस्ट्री होगा। मतलब इससे हिस्ट्री, इससे it's like one of the, मतलब कभी जिंदगी में नहीं हुआ जो stimac कर सकते हैं। सो football की ग्रोथ तो हुई है भाई, and Stimac has all the credit. मतलब see a lot of players uh, he brought in and groomed to that level. So respect to Stimac, and I sure that he is going to stay another, uh, no, another four years uh, for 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 India uh, as a coach. Uh, मेरे हिसाब से तो यही है। ओके, आपको ये लोग ये सब सुनना था क्या? शर्म नहीं आ रही है तुम लोगों को? यही सुनना है, अभी भी सुनना है, अभी भी stimac को क्रेडिट देना है। मतलब बेशरम की हद होती है बे तुम लोगों की। सात महीना पहले मैंने वीडियो बनाया था, सात आठ महीना पहले बोला था सेक stimac, इमीडिएटली बोला था, और ये भी बोला था कि हमारी रैंकिंग 114 होगी, 110 114 मैंने रैंकिंग बोला था जब हम सैफ फाइनल जीते थे, उस दिन मैंने बोला था, और आज हम 117 रैंक पे हैं। मेरी हर बात सच हुई, हर बात सच हुई है। ऐसा कोई यूट्यूबर नहीं है indian football में जिसने ये बात इतना अच्छे से प्रेडिक्ट किया था। मैंने Syria गेम क्या पूरी तीन मैच में बोला था एक पॉइंट होगा, एक पॉइंट, और हमारे stimac मुझे प्रूव कर दिया और भी बढ़िया। और जो प्रोफेसर थे एट हाईएस्ट लेवल, उन्होंने जीरो करके लेके आ गए। मैंने इसे बोल दिया था, दैट एग्जैक्टली हैपन। बट आज इस पे बात नहीं करना है, हम बात करें कौन से कौन से प्लेयर जो है यहाँ से अलविदा बोलना चाहिए indian नेशनल टीम से। stimac तो जाने वाले से नहीं है, he is going to stay another two years at least. तो फिर प्लेयर ही की बैंड बजेगी। अब प्लेयर कौन कौन जाएगा? मेरे हिसाब से कीपर में अभी अमरिंदर सिंह को हम छोड़ना चाहिए और विशाल कैथ को जो है अभी सेकंड चॉइस गोलकीपर रखना चाहिए। गुरप्रीत सिंह संधू कंटिन्यू करना चाहिए with his performance. And next में थर्ड में हमारे पास बहुत बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन है जहाँ पे हम stimac जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि थर्ड ऑप्शन तो आने वाला नहीं है when it comes to game play. Right back में निखिल पुजारी को हम अलविदा बोलना चाहिए। एक साल उन्होंने बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दिया, उससे हम बाय बाय टाटा बोल के हम आशीष राय, रोशन और वल्पिया जैसे प्लेयरों को चांस देना चाहिए। लेफ्ट बैक में जय गुप्ता को चांस देना बहुत जरूरी है, अभी टाइम हो चुका है। रोशन सिंह को भी चांस देना चाहिए बाय द वे।
एंड जय गुप्ता को यहाँ पे लेफ्ट में जाना चाहिए। आकाश मिश्रा को एक टक्का कंपटीशन होगा, बट ऐसा नहीं कि सुभाष बोस, सुभाषिस बोस को ड- अपना ना बिठा देना चाहिए। सुभाषिस बोस भी स्क्वाड में रहना चाहिए। As a full back he did decent job. Bheke and then your Mehtab और अ, कोटाल, ये तीनों से अब टाइम अप हो चुका है। Let them play in ISL and stay there and enjoy the rest of his their life with the no जो भी फुटबॉलिंग करियर है उनको एंजॉय करने दो। We should be going to Sana, Anwar Ali, Chinglensana, good options are there. We should be going and give them a try. They will be doing well and obviously Jigten will stay. Come to midfield, कोई चेंज नहीं है, रोहित को आउट कर दो, बाकी जो ग्रुप ऑफ प्लेयर है उनको कंटिन्यू करना चाहिए, नो चेंज ऑन दैट। जो ये सबसे ज्यादा सेटल्ड है बाय द वे। राइट विंग में मैं चाहूँगा कि मनवीर साहब को थोड़ा ना ऑन एंड ऑफ रखेंगे, टिल द टाइम ही रेगुलर हमारे नो mohun bagan में राइट विंग में नहीं खेल रहे हैं तब तक उनको ऑन एंड ऑफ रखेंगे और चांगते को वहाँ पे चांस देंगे, यासिर को चांस देंगे और पार्थिव गोगोई को लाएँगे, वहाँ पे ऑप्शन क्रिएट करेंगे। लेफ्ट में हमारे पास महेश है और लिस्टन को थोड़ा हम मतलब ऑन एंड ऑफ करके हम इसाक को लाएँगे, इसाक राल्ते को लाएँगे, तो उनको अपॉर्चुनिटी देंगे, ठीक है। और आशिक अगेन परफॉर्म करके वहाँ पे आना चाहिए, ऐसा नहीं कि ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाना चाहिए। ये है लिस्टन को as I said you on and off कर सकते हैं, बाकी यहाँ पे सेटल टीम है। राहुल केपी ठीक है, अच्छा प्लेयर है, he can get into the squad, but again उसको परफॉर्मेंस देना पड़ेगा, नहीं तो स्क्वाड में लेना मुश्किल है। एंड द स्ट्राइकर ईशान पंडिता को अलविदा बोल देना चाहिए, भाई तू खेलेगा इतने मैचेस तब भी तेरे को हम बुलाएँगे, नहीं तो तू आ मत। तो ईशान पंडिता को अभी से अलविदा रहीम अली को इसे बोल दिया गया है, इसको भी बोल दिया जाना चाहिए। और हमारे sunilchhetri जी जो है नो बेंच में रहना चाहिए रेस्ट ऑफ द मैचेस जब तक वो रिटायर नहीं कर रहे, he should be on the bench. और अ, हमको सिलेक्ट करना चाहिए कुछ स्ट्राइकर के ऑप्शंस को अ, और उनको अपॉर्चुनिटी देना चाहिए। बाय द वे मैंने एक ऑप्शन भी भूल गया, विक्रम, विक्रम को भी हमें चांस देना चाहिए, यासिर को चांस देना चाहिए, पार्थिव गोगोई को चांस देना चाहिए। ऐसे ग्रुप ऑफ न्यू प्लेयर्स को जो है हमें चांस देना है, गुरकीरत को चांस देना चाहिए। देखिए हमारे पास शिवा शक्ति को चांस देना चाहिए। हमारे पास जो ग्रुप ऑफ प्लेयर है ना उनमें से फॉर्म इन फॉर्म के बेसिस पे हमको चांस देना चाहिए। ऐसे नहीं है कि साल भर खेलना जरूरी है, फॉर्म में जो है उसी को लाना चाहिए, उसको खिलाना चाहिए। और कुछ प्लेयरों को जैसे उदंता हो, नो हमारे नो रोहित हो, इन लोगों को टाइम हो चुका है, इनको अलविदा बोल के हम बाय बाय टाटा बोल दें, क्योंकि अब तो हमें आगे जाना है, क्योंकि टीम एक तो रहने वाले हैं, एटलीस्ट प्लेयर में तो कुछ चेंजेस हो, क्योंकि यंग एनर्जेटिक प्लेयर देखेंगे तो मजा आएगा देखने में। आपका क्या है लेट मी नो, कोई प्लेयर मैंने छोड़ दिया वही बता दीजिए।